जी तो डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट एमसीक्यू है जी फर्स्ट वाला, impulsively Norma picked up the card halves. तो इम्पल्सिवली अंडरलाइन वर्ड है, तो इम्पल्सिवली का क्या मतलब है? गैर लाशऊरी तौर पे, गैर इरादी तौर पर, इंस्टिंक्टिवली, ठीक है जी। दूसरा एमसीक्यू है जी, Jess lost his plough in a furrow. तो फारो का मतलब होता है खाई। जब आप हल चलाते हैं ना तो पीछे थोड़ी सी गहरी एक खाई बनती जाती है और मट्टी जो है वो साइडों पे होती जाती है, तो उस जो ज़मीन की हालत होती है उसे कहते हैं फारो, खाई, ठीक है। तो इसका दुरुस्त ऑप्शन है ग्रूव, ठीक है जी। तीसरा एमसीक्यू जी, Mister Hubert continued claiming his innocence in the delirium of death. Delirium of death असल में ये पूरा एक फ्रेज़ है, इसे कहते हैं गशी का दौरा, ठीक है। डिलीरियम कहते हैं गशी, ठीक है। तो गशी के दौरे में कोई बात करना, तो इसका जो सिनोनिम आएगा वो आएगा बैबलिंग, ठीक है जी। दुरुस्त ऑप्शन बैबलिंग है। चौथा एमसीक्यू है जी, Gorges was made all the more melancholy by the tight fitting uniform. तो मेलनकली का मतलब होता है उदासी, गमगीनी, तो इसका दुरुस्त ऑप्शन आएगा ग्लूम, ठीक है जी। पांचवा एमसीक्यू है जी, the young man looked to be enjoying his promenade. तो प्रोमिनेड का मतलब होता है स्ट्रोल, वॉक करना, सैर करना, चहलकदमी करना, ठीक है जी। दुरुस्त ऑप्शन डी ऑप्शन है, प्रोमिनेड, स्ट्रोल। छठा एमसीक्यू है जी, the piercing light of flash light is the only light in the room, ठीक है। तो पियर्सिंग का मतलब क्या है जी? पेनिट्रेटिंग, सी ऑप्शन दुरुस्त है, ठीक है जी, पेनिट्रेटिंग, पियर्सिंग, पेनिट्रेटिंग। सातवां एमसीक्यू है जी, Ellen fidgets as she listens the broadcast of her father. तो फिजेट का मतलब क्या होता है? बेचैन होना। तो नीचे कौन सा वर्ड है जिसका मतलब है बेचैन होना? तो इसका जो दुरुस्त ऑप्शन है डियर स्टूडेंट्स वो है ट्विचेस, ठीक है जी, बेचैन होकर हिलना, ओके जी, फिजेट्स, ट्विचेस। नेक्स्ट है जी आठवां MCQ, Miss McCutcheon said that a week at school had knocked her for a loop. Knocked her for a loop underline word है, इसका मतलब है अपसेट, परेशान कर देना। ओके जी, नौवां एमसीक्यू है जी, we have no time to see her mouth enrich the smile of her eyes. Enrich का मतलब होता है इंप्रूव करना, माला माल करना, तो इसका दुरुस्त ऑप्शन है रिफाइन, ठीक है जी। दसवां एमसीक्यू है जी हमारे पास, Sachu speaks of bare truth when he speaks of man sojourn on earth. Sojourn underline word है और सोजर्न का मतलब है वक्ती क़याम, स्टे करना, ठीक है जी। तो नीचे कौन सा वर्ड है? स्टे, ठीक है जी, तो बी ऑप्शन, बी ऑप्शन दुरुस्त है। आगे जी ग्यारहवां एमसीक्यू है जी हमारे पास, what was the reward for pushing the button. Button को दबाने का, बटन बटन में से ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो कितना रिवार्ड था? पचास हज़ार डॉलर्स, ठीक है जी। बारहवां एमसीक्यू है जी हमारे पास, the glory of whom shall be revealed revealed, the glory of whom shall be revealed. तो इसका दुरुस्त ऑप्शन है सी ऑप्शन लॉर्ड, ठीक है जी। तेरह एम सी क्यू है जी हमारे पास, after the accident what was the first thing removed from the body of young man, कौन सी चीज़ सबसे पहले हटाई गई थी? तो दुरुस्त ऑप्शन है सी वाइट सिल्क स्कार्फ, ठीक है जी, जो मफलर उसने लिया हुआ था वाइट कलर का वो। चौदह एम सी क्यू है जी हमारे पास, she thought of reaching the house but, ठीक है जी, आ, उसने सोचा था कि वो घर पहुंच जाएगी, लेकिन दी कार, इसका दुरुस्त ऑप्शन कौन सा है? E the car ran out of gas, जो कार थी उसमें से गैस ख़त्म हो गई थी, ईंधन ख़त्म हो गया था, ठीक है जी, फ्यूल ख़त्म हो गया था। पंद्रहवां जी, the house of Spalding comes under the, तो किसके अंडर आता है जी? डी ऑप्शन दुरुस्त है, मार्शल लॉ। आगे है जी नेक्स्ट डियर स्टूडेंट्स, इस हिस्से में जो हमारे पास क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं correct form of verb. Correct form of verb के लिए मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताऊंगा, वो आपने अच्छे तरीके से तैयार कर लेनी है, ठीक है। हर जुमले के अंदर, ठीक है, एक निशानी होती है उसमें क्या आता है। तो अब देखें, ही डैश स्लीपिंग नाउ, ठीक है जी, तो स्लीपिंग आ, आ रहा है तो it means fail की चौथी फॉर्म है, तो इससे पहले इज़ एम आर या वाज वर आएगा। तो अब देखें जुमले के शुरू में क्या, जुमले के शुरू में ही है तो ही के साथ हेल्पिंग वर्ब कौन सा आता है, इज़ आता है, एम आता है या आर आता है, ठीक है। तो ही नाउ आ रहा है, नाउ अब इस वक्त, तो ये प्रेजेंट कॉन्टीन्यूस टेंस का फिक्र है, पास्ट कॉन्टीन्यूस नहीं है, लिहाजा नाउ है, इस वजह से इज़ आएगा। He is sleeping now, वो अब सो रहा है। सेवनटीन नंबर एमसीक्यू है, work hard so that I, ठीक है जी, ये आप याद रखें जब भी जुमले में सो that आए तो आ, इसमें जो वर्ब आएगा मॉडल वर्ब वो मे आएगा। I work hard so that I may pass the examination, मैं सख्त मेहनत करता हूँ ताकि मैं इम्तिहान में कामयाब हो जाऊँ। अठारहवें जी, a crowd many times before his death, ठीक है जी, सॉरी क्राउड कह रहा हूँ, अ कावर्ड, कावर्ड कहते हैं बुजदिल आदमी को, कावर्ड चिकन हार्टेड जो होता है ना, चिकन हार्टेड <laughs> उसे कहते हैं बुजदिल। अ कावर्ड, अ कावर्ड क्या है, ये सिंगुलर है ना, तो प्रोवर्ब वैसे भी प्रेजेंट डेफिनेट में ही आती है, तो जब जुमले के शुरू में तादाद के लिहाज से जो काम करने वाला है, काम करने वाली है एक हो, तो फ़ेल के आखिर पर एस ई I S का इजाफ़ा करते हैं, ठीक है। Coward dies many time before his death, जो बुज़दिल है वो अपनी मौत से पहले कई बार मरता है। उन्नीसवां है जी, I dash this last night, underline करें, जब भी जुमले में लास्ट आ जाए फ़ेल की चुप करके आपने दूसरी फॉर्म लगा देनी है। मतलब फ़ेल की दूसरी फॉर्म से क्या मुराद होता है, प्रेजेंट सॉरी पास्ट इंडेफिनेट। तो पास्ट इंडेफिनेट इनमें से कौन सा है, did not read, I did not read this last night, मैंने ये पिछली रात नहीं पढ़ा था, ठीक है जी।
बीसवां एमसीक्यू है जी, by next May I dash this story. अब मैंने आपको प-, अ, पिछले एमसीक्यू में भी बताया हुआ था, जब भी जुमले में बाई आ जाए और उसके बाद टाइम लिमिट हो, क्या हो, टाइम लिमिट हो, तक, बाई तक होता है नेक्स्ट में, अगले, अ, मई तक, तो आपने चुप करके जब भी जुमले में बाई के बाद टाइम लिमिट आ जानी है फ्यूचर परफेक्ट टेंस लगा देना। फ्यूचर परफेक्ट का मतलब होता है विल शैल हैव के बाद फेल की थर्ड फॉर्म, तो ये बी ऑप-, डी ऑप्शन दुरुस्त है, लिहाजा ये आएगा by next May I will have written this story. अगले, अ, जो मई है उस तक मैं ये स्टोरी लिख चुका हूँगा।